बॉलिवोड एक्टर अमिता बच्वन अपनी बीडिश वेता बच्वन नंदा से कितना प्यार करते हैं ये बात किसी से छिपी नहीं है हलाके बच्वन परिवार की लाडली भी अपने पेरिंट्स के लिए प्यार और केर शो करने का कोई मौका नहीं छोड़ती वो ना केवल है समय अपने परिवार के साथ टच में रहती हैं बलकि उनके साथ जिंदगी का अरखास मौका और स्पेशल इवन सेलिब्रेट करती हैं इस वज़ा से उनका शोशल मीडिया भी जलसा में ली गई तस्वीरों से भरा पड़ा है अपनी फैमली के साथ इस तरह हमेशा स्पोर्ट होना और ज्यादतर समय माबाद के संग जलसा में नजर आना कई लोगों के निगेटिव कॉमेंट्स को नियोंता देता है कुछ ट्रोलर्स ऐसा भी देखते हैं जो ये तक सवार उठा देते हैं कि श्वेता ससुराल से दूर माईके में ही क्यों दिखाई देती हैं वही कुछ ये भी कहने लग गए हैं कि श्वेता तो पती की जगा हमीशा अपने पेरेंस के साथ ही रहती है इस पर कुछ ने अंदाज भी लगाए कि अमितार किलार ली अपने ससुराल वालों से और पती से नहीं बनती क्या इसलिए वह दूर रहती हैं जबकि असलिया तो कुछ और ही है एक ऐसी सिच्वेशन है जिसे कई महिलाए खुद को रिलेट कर सकेंगी और श्वेता की सिच्वेशन को समझ सकेंगी श्वेता बच्चन अपने ससुराल से जरूर दूर रहती हैं लेकिन इसका मतलब यह रही कि उन्हें अपने पती से किसी की तारा की कोई दिक्कत है एक्चली श्वेता बच्चर और निखिलनंदा दोनों ही अलग-अलग प्रोफेशन से आते हैं जिस वज़ा से इस कपल को साथ में कम ही स्पोर्ट किया जाता है श्वेता जोहां राइटर, मॉडल और फेशन डिजाइनर है तो भही उनके पती निखिलनंदा स्कॉर्ट्स ग्रूप के मैनेजिन कारेक्टर है श्वेता के पती के पास करोडों की समपती है लेकिन इसके बावजूद वे अपने पते की कमाई पर जपैन नहीं रहना चाहती थी श्वेता ने नाकेवन अपनी पहचान बनाई वेलकि कमाई और पैसे से अपनी बच्चों को आर्खवाईश भी पूरी करती है वो श्वेता जब महज 20 साल की थी तब उनकी शादी कर दी गई थी उन्होंने अपनी मेरिड लाइफ को परफेक्ट बनाने के लिए कोई गसन नहीं चोड़ी दोनों बच्चों के जन के बाद पूरी तरह से उनकी कैर में लगी रही उन्होंने अपनी शादी के करीब 10 साल दर्च करवाती हैं अब भाई एक ही शहर में होकर बेटी का अपने पेरिंस के पास आना वला अजीब कैसे हुआ यही वचा है कि वो अपने पते निकल नंदा और दिल्ली से दूर मुंबई में रहती है श्वेता बचन निकल नंदा के अलग होने या उनके डिवोस को लेकर पर ओड रही अवाइल सही नहीं है वेल अभी तो श्वेता एश्वार या अभीशे के तलाग की चक्कर में सुर्ख्यों में चाही हुई है लोगों का कहना है कि श्वेता के चकर में ही दोनों का रिष्टा तलाग तक पूंच गया बना आपको क्या लगता है तो कॉमेंट दूलो और फॉलो और विच्ट फार मोर विडियो